Hello everyone, Assalamu alaikum. This is Sir Pasha and we are now back with the more lectures on kinematics. और अभी पिछले ही लेक्चर में हमने मोशन ऑफ द ऑब्जेक्ट और of a ball while falling down on the ground and then colliding back where the uh, the contact time of the ball with the ground is considerable. इस पे हमने बात की और ये जो पूरा आपके सामने स्केच बना हुआ नज़र आ रहा है, ये जो ऑब्जेक्ट की पूरी मोशन एक्सप्लेन्ड है, ये मोशन इन वन डायमेंशन है जिसकी सारी रेलेवेंट कैलकुलेशंस हमने अपने पिछले लेक्चर में की थी। तो इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि आपने हमारा पिछला लेक्चर ज़रूर देखा हो to to really understand this lecture, जिसमें अब हम बात करेंगे ग्राफ्स के ऊपर ना, because we'll be representing the motion of the object like velocity, time and all the possible graphs. अच्छा, दोबारा जस्ट नॉट टू मेंशन कि यार ये समझ लो कि आपकी मोशन ये अगेन वन डायमेंशन मोशन है, यानी ऑब्जेक्ट एक ही लाइन में ऊपर नीचे कर रहा है, ठीक है ना। तो यूँ समझ लो कि ये आपका पॉइंट ए है, ये पॉइंट सी है और ये पॉइंट बी है। तो ऑब्जेक्ट ए से बी आया, फिर वापस सी गया, फिर वापस बी आया, ठीक है। ये मैंने अपने समझाने के लिए लाइक नीचे आना फिर ऊपर जाने को अलग दिखाया और फिर नीचे आने को अलग दिखाया, ठीक है। <clears throat> बट ये है वन डायमेंशन मोशन। आइए ज़रा देखते हैं एग्जामिनर की क्या ख्वाहिश है। कहता है sketch the velocity time graph of this motion. तो चलो भाई वाई एक्सिस पे वेलोसिटी ले लेते हैं और एक्स एक्सिस पे टाइम ले लेते हैं। और आपकी आसानी के लिए इसको मैं थोड़ा ग्राफ ग्रिड पर खोल लेता हूँ। कुछ इसी तरह के ग्राफ्स हमें एग्जाम्स में गिवन होते हैं, छोटे छोटे बॉक्सेस होते हैं, उसमें फर्दर फाइव स्मॉल बॉक्सेस होते हैं। अच्छा जी, अब सबसे पहला स्टेप क्या था, स्केलिंग थी। स्केलिंग करते समय अगर आपको मैं गौर से दिखाऊं तो हमारी वेलोसिटी स्टार्ट हुई थी ज़ीरो से, फिर वेलोसिटी हुई माइनस थर्टी वन पॉइंट थ्री पर, ठीक है। फिर वापस वेलोसिटी पॉजिटिव हो गई ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री पे, फिर ज़ीरो हो गई, फिर माइनस ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री हो गई। तो अगर मैं रेंज निकालूं तो हमारी जो मैक्सिमम वैल्यू है वेलोसिटी की वो प्लस ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री है और जो मिनिमम वैल्यू है वो माइनस थर्टी वन पॉइंट थ्री है। <clears throat> ऐसा ही है जी। तो एक काम करते हैं, ये, ये फाइव स्मॉल बॉक्सेस को टेन मीटर्स पर सेकेंड के बराबर ले लेते हैं, तो ये टेन हो जाएगा, ये ट्वेंटी हो जाएगा, ये ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री हो जाएगा। Twenty four point three maximum velocity है जो हमारे ऑब्जेक्ट ने अचीव की है। अच्छा, जो मिनिमम वेलोसिटी हमारे ऑब्जेक्ट की गई है वो अगर मैं minus ten, minus twenty, minus thirty से चलूँ तो ये minus thirty one point three metres per seconds, ये हमारी वो मिनिमम नेगेटिव वेलोसिटी है जो ऑब्जेक्ट ने अचीव की है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं टाइम मार्क कर लूँ तो ये सिंपल है, one two three four five six seven eight nine, तो टोटल एट पॉइंट सिक्स सेकेंड्स की मोशन है। तो I think that is a very suitable scaling.
ठीक है जी सर, तो अब क्या करें, अब एक काम करते हैं, स्केलिंग हो गई तो अगला स्टेप है प्लॉटिंग। प्लॉटिंग में क्या करते हैं सर, वैल्यूज प्लॉट करते हैं सिंपली। तो आप सबसे पहले तो यहाँ पे हमारे पास देख सकते हैं कि टी इक्वल ज़ीरो पे वेलोसिटी ज़ीरो है, तो हमारा ग्राफ इस बार ओरिजिन से स्टार्ट होगा। तो जो देख सकते हैं जो सबसे पहला पॉइंट मैं आपके सामने मार्क कर रहा हूँ ना, वो सबसे पहला पॉइंट आप देखें कि वो मैंने ये मार्क किया है ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, यानी जब वेलोसिटी ज़ीरो, जब टाइम ज़ीरो तो वेलोसिटी भी ज़ीरो। अब आप देखें तो t equal three point two second से हमारी velocity minus thirty one point three है, तो ये हो गया थ्री पॉइंट टू और वेलोसिटी हो गई minus thirty one point three metres per seconds. और यहाँ पे लाके मैंने दूसरा पॉइंट प्लॉट कर दिया, सही है। अच्छा देख सकते हैं एक स्मॉल बॉक्स पॉइंट टू का है तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट टू। अच्छा फिर एकदम से जज्बात बदले, थ्री पॉइंट टू के बाद ज़रा सा ज़ीरो पॉइंट फोर सेकेंड्स के बाद, यानी फर्दर ज़ीरो पॉइंट फोर सेकेंड्स के बाद जैसे ही टाइम थ्री पॉइंट सिक्स हुआ वेलोसिटी ड्रास्टिकली प्लस ट्वेंटी फोर पॉइंट three हो गई। तो आइए ज़रा इसको यहाँ से मार्क कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं ये पॉइंट, ये जो टाइम है ना ये थ्री पॉइंट टू है और ये टाइम है थ्री पॉइंट फोर, थ्री पॉइंट सिक्स। तो ये जो ज़ीरो पॉइंट फोर सेकेंड्स का इंटरवल है ना, इसमें हमारी वेलोसिटी एकदम कहाँ चली गई, minus thirty one point three से प्लस ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री पर चली गई। तो अच्छा जी <clears throat> अब आगे क्या करें, फिर सिक्स पॉइंट वन सेकेंड्स पे वेलोसिटी ज़ीरो है तो सिक्स पॉइंट वन सेकेंड्स पे हम वेलोसिटी ज़ीरो मार्क कर लेते हैं। ये थोड़ा सा और पहले होना चाहिए था इसको, आ, ये तकरीबन सिक्स पॉइंट टू पे जाके शायद मार्क हो गया। एनीवेज इसको मैं थोड़ा सा करेक्ट कर लेता हूँ, फेयर इनफ। अच्छा जी, तो और फिर फाइनली 8.6 सेकंड्स पर मेरे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कितनी हो गई, माइनस ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री। तो ये आपका 8.6 सेकंड्स पर मैं velocity minus twenty four point three mark कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो ये हो गई भाई हमारी प्लॉटिंग। प्लॉटिंग होने के बाद अगला स्टेप क्या होता है, स्केचिंग। स्केचिंग मेरे ख्याल से कोई मुश्किल काम नहीं है, हमें याद है कि यार एटलीस्ट ये तो पूरी मोशन अंडर ग्रेविटी है ना, जब ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है, फिर वापस नीचे आ रहा है, except for the collision time, throughout acceleration constant है, और वो एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या है, माइनस नाइन पॉइंट एट वन, यानी कांस्टेंट है। अब वेलोसिटी टाइम ग्राफ का ग्रेडियंट एक्सेलरेशन बताता है, तो जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो मेरे वेलोसिटी टाइम स्केच का ग्रेडियंट कांस्टेंट होना चाहिए। ग्रेडियंट उसी वक्त कांस्टेंट होगा जब मेरा स्केच एक स्ट्रेट लाइन होगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन का ग्रेडियंट कांस्टेंट होता है। तो आइए वक्त ज़ाया किए बगैर सीधा सीधा स्ट्रेट लाइन के साथ इन सबको मिला देते हैं और ये बन गया गर्मा गर्म हमारा वेलोसिटी टाइम ग्राफ।
अब इसमें एक क्वेश्चन है, एक मसला है जिसको अच्छी तरह से समझ लेते हैं, वो ये वाला टाइम है। देखिए अगर आप यहाँ का ग्रेडियंट निकालेंगे आपको मिलेगा approximately minus nine point eight one metres per second square. ये ग्रेडियंट की वैल्यू आएगी जो कि एक्सेलरेशन दे देगी। इसका भी आप ग्रेडियंट निकालोगे आपको एक्सेलरेशन मिल जाएगा। यहाँ से यहाँ तक जो है ना हमने फोर्स को कांस्टेंट अज्यूम किया हुआ है, यानी हमने एक्सेलरेशन को कांस्टेंट अज्यूम किया हुआ है। हालांकि ड्यूरिंग द कोलिजन कांस्टेंट, अ, होती नहीं है एक्सेलरेशन, बट क्योंकि ये इतना छोटा ड्यूरेशन है वो तो मैंने फिर भी three point four, zero point four seconds का ड्यूरेशन रखा है। आप पास पेपर क्वेश्चन में देखेंगे zero point one, zero point two seconds की ड्यूरेशन है जिसमें उन्होंने खुद स्ट्रेट लाइन बनाई हुई है। अगर बहुत छोटा टाइम होता है ना तो वह वैसी स्ट्रेट लाइन बना देते हैं जैसे हमने इसको स्ट्रेट लाइन यहाँ पर बनाया हुआ है, ये जो स्केच हमने बनाया हुआ है ना। तो अगर बहुत छोटा इंटरवल हो तो आप ऐसे ही बना दें, वो एक्सेप्टेबल है, यानी हम अज्यूम कर रहे हैं कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, ठीक है। बहरहाल जब मैं इसका एरिया अंडर द कर्व निकालूंगा तो ये अच्छी तरह से समझ लें कि ये है मेरा डाउनवर्ड मोशन और ये है मेरा ड्यूरिंग द कोलिजन और फिर ये वापस अपवर्ड मोशन और फिर ये वापस डाउनवर्ड मोशन, ठीक है। तो अगर मैं इस पूरे का एरिया निकाल लेता हूँ तो ये वाला जो एरिया है ना ये मुझे ये डिस्टेंस दे देगा 50 मीटर्स, क्योंकि वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया क्या बताता है, डिस्प्लेसमेंट का वर्ड बताता है। अच्छा, इसमें एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, एरिया निकालते समय ये जो खाली हिस्सा है ना, ये देख रहे हैं आप, इसको आपने इग्नोर करना पड़ेगा, ठीक है। एरिया निकालते समय बस ये जो सीधा सीधा आ रहा है ना 3.2 सेकेंड्स पे जैसे ही ये कॉन्टैक्ट में आया आप वो वाला एरिया निकालोगे। ड्यूरिंग द कॉन्टैक्ट जो एरिया अंडर द कर्व है वो कभी भी कैलकुलेट नहीं करते। In order to calculate and obviously object की जो मोशन थी वो तो यहाँ से यहाँ तक की थी ना, तो 0 से लेके 3.2 सेकेंड्स की मोशन थी, तो आप काइंडली 3.2 सेकेंड्स तक का ही एरिया अंडर द कर्व निकालना, ठीक है। सिमिलरली अगर आप चाहो ना तो आप, अ, क्या कहते हैं, ये जो डिस्प्लेसमेंट है ए से लेके बी तक का है, ऑब्वियसली एरिया से मिलेगा। सिमिलरली अगर आप बी से लेके सी तक का डिस्टेंस निकालना चाहते हो ना तो आप इसका एरिया निकाल लो, तो अगेन आप निकालना 3.6 से लेकर 6.1 तक का, ठीक है ना। ये वाला आपने दोबारा से इग्नोर करना पड़ेगा, जो मैंने शेड किया हुआ है ना पिंक कलर से, सिर्फ वो वाला एरिया निकालना है। पास्ट पेपर में इसके क्वेश्चन आए हुए हैं, जरा ध्यान से कीजिएगा। तो that is displacement from B to C and that again gives you the area under the curve. और फिर अगर आप चाहो तो ये येलो वाला शेडेड रीजन आप निकालोगे ना तो आपको इससे सी से लेके बी तक का एरिया मिल जाएगा। तो I don't think this is really difficult. अगर आप ये वाले स्केचेस का ग्रेडियंट निकालोगे माइनस नाइन पॉइंट एट वन, इसका ग्रेडियंट निकालोगे minus nine point eight one, because इसका ग्रेडियंट ही एक्सेलरेशन बताता है। लेकिन अगर आप इसका ग्रेडियंट निकालने बैठ जाओ, यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पर वेलोसिटी कम नहीं हो रही है, बढ़ रही है, तो इसका ग्रेडियंट पॉजिटिव आएगा और उसकी वैल्यू हमने पिछले लेक्चर में निकाली थी।
That was 139 metres per second square ना। ये देखें पिछले लेक्चर में हमने ये निकाला भी था, तो अगर आप यहाँ पर देखना चाहो तो एवरेज एक्सेलरेशन आपको मिल जाएगी 139 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। अच्छा, पास्ट पेपर्स में आपको उल्टे स्केचेस में मिलेंगे। उल्टे स्केचेस ऐसे मिलेंगे कि मिसाल के तौर पर आपको ग्राफ्स ना यूँ नज़र आ रहे होंगे, ज़रा गौर से देखिएगा। तो इस पर आपने घबराना नहीं है, ठीक है, इस पर आपने घबराना नहीं है इसलिए कि ये है वही वेलोसिटी टाइम ग्राफ। आ, ये खैर वापस तो नहीं आता, लेकिन सिर्फ अजम्पशन उल्टी है ना, लाइक हम नीचे जा रहे हैं वो इस तरह से जा रहे हैं। इसमें सिर्फ फ़र्क ये है कि हमने डाउनवर्ड को पॉजिटिव और अपवर्ड को नेगेटिव लिया हुआ है, उन्होंने डाउनवर्ड को पॉजिटिव और अपवर्ड को नेगेटिव लिया हुआ है। तो मेरे ख्याल से साइन कन्वेंशन के चेंज होने से हो जाने से फिजिक्स पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हाँ आपको पता होना ज़रूर चाहिए। ऑलराइट जी, तो <clears throat> अब ज़रा देखते हैं कि एग्जामिनर की क्या ख्वाहिश है। ये भी पास पेपर क्वेश्चन है, एग्जाम में बिल्कुल एज it is ये क्वेश्चन पूछा गया पेपर टू में, which is sketch the speed time graph of this motion, ठीक है ना। मतलब ऑब्वियसली वैल्यूज डिफरेंट थी, बट क्वेश्चन बिल्कुल यही था कि उन्होंने आपको एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया हुआ था जिसमें कोलिजन आप का पूरा वेलोसिटी का ग्राफ एक्सप्लेन था, इवन कोलिजन टाइम कंसिडरेबल था, और फिर आपसे कहते हैं कि जी अब आप स्पीड टाइम ग्राफ बना दो। तो स्पीड टाइम ग्राफ स्केच करते समय आपने पिछले लेक्चर्स में भी देखा, हमने बहुत बनाया। सबसे पहली चीज़ तो ये कि भैया स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती, तो स्पीड हमने पॉजिटिव ही रखनी है। टाइम हम ऑब्वियसली सेकंड्स में ही लेंगे। मैं ज़रा यहाँ पे ग्राफ ग्रिड खोल देता हूँ ताकि स्केलिंग का एक प्रॉपर आइडिया हो सके। तो अब मिसाल के तौर पर हमारी जो, अगर आप स्पीड का ग्राफ बनाओगे ना तो आपको रियलाइज़ होगा कि ये जो velocity minus thirty one point three है ना, इसको आपको पॉजिटिव लेना पड़ेगा अगर आप ये स्पीड के तौर पे बना रहे होगे। क्योंकि देखिए रूल बिल्कुल सिंपल है, जब वेलोसिटी नेगेटिव है, जब वेलोसिटी नेगेटिव है तब स्पीड पॉजिटिव है, जब वेलोसिटी पॉजिटिव है तब भी स्पीड पॉजिटिव है। तो इस वक्त वेलोसिटी माइनस थर्टी वन है, स्पीड प्लस थर्टी वन है। इस वक्त वेलोसिटी प्लस ट्वेंटी फोर है, स्पीड भी प्लस ट्वेंटी फोर है। इस वक्त वेलोसिटी माइनस ट्वेंटी फोर है, स्पीड प्लस ट्वेंटी फोर है। तो हम पीछे भी ये ग्राफ सारे देख चुके हैं इस तरह के, और बहुत डिटेल में मैंने ये समझाने की कोशिश की थी फ्री फॉल मोशन में कि किस तरह से वेलोसिटी से स्पीड पे स्विच करते हैं। तो मैं यहाँ पे मार्किंग कर देता हूँ थोड़ा सा। आ, हमारी जो डिफरेंट वेलोसिटीज़ हैं, आखिरी 31.3 तक ही हम स्पीड्स पर गए। जो नेगेटिव था ना, आप देखो मैंने इसको पॉजिटिव ही लिया हुआ है, सही है। ये हम यहाँ पे टाइम की स्केलिंग मार्क कर लेते हैं, ठीक है। ये 24.3 आ गया। अच्छा, अब ज़रा देखो सबसे पहले हमें क्या करना है भाई, सबसे पहले तो हमें मालूम ये करना है कि 3.2 सेकेंड्स पर हमारी वेलोसिटी कितनी, हमारी स्पीड कितनी है, प्लस थर्टी वन। देखो वेलोसिटी माइनस थर्टी वन है, लेकिन स्पीड कितनी हो जाएगी, प्लस थर्टी वन हो जाएगी।
अच्छा, उसके बाद 3.2 सेकंड्स पे स्पीड कितनी है, 24, ठीक है। और टी इक्वल ज़ीरो पे तो खैर हमारी स्पीड ज़ीरो थी, जब वेलोसिटी ज़ीरो थी तो फिर स्पीड भी ज़ीरो थी, तो ऑब्वियसली ग्राफ स्टार्ट तो ओरिजिन से ही होगा। फिर 6.1 सेकंड्स पर हमारी स्पीड वापस ज़ीरो हो गई थी, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने ग्राफ को, अ, 6.1 सेकेंड पे वेलोसिटी या स्पीड ज़ीरो दिखाई है। और फिर वापस 8.6 सेकेंड्स पे वेलोसिटी तो माइनस ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री है, लेकिन स्पीड हमने प्लस ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री दिखाया है, ठीक है। अब अगर मैं इस ग्राफ को स्केच करूँ ना तो कुछ इस तरह से मेरा ग्राफ बनेगा, ठीक है। अगर आप गौर करें तो जो पीछे हमारा वेलोसिटी टाइम ग्राफ था उसमें ये वाला पूरा रीजन नेगेटिव साइड पे था, ये पूरा फ्लिप होके पॉजिटिव हो गया, ठीक है। अच्छा, ये तो पॉजिटिव था, ये पॉजिटिव ही रहा, ये वाला साइड नेगेटिव था पीछे वेलोसिटी टाइम ग्राफ में, ये वापस पॉजिटिव हो गया, ठीक है। अब बाकी या मैं इस पर इतना बहस नहीं कर रहा, आप दोबारा एरिया अंडर the curve निकालो, आपको सारे डिस्टेंसेस मिल जाएंगे। मैं सिर्फ आपको एक बार दोबारा से रिव्यू करा देता हूँ वेलोसिटी टाइम ग्राफ। देखें, ये हमने वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाया था। देखें, जब ये नेगेटिव था ना, ये, ये ज़रा अच्छी तरह से इस चीज़ को समझ लें कि जब ये नेगेटिव है वेलोसिटी, तब स्पीड बिल्कुल यही चीज़ पॉजिटिव हो गई। जब वेलोसिटी पॉजिटिव थी तो ये पॉजिटिव ही रही, प्रीटी मच मेक सेंस। फिर जब ये दोबारा नेगेटिव हुई तो स्पीड दोबारा से फ्लिप होकर पॉजिटिव हो गई। तो हम पहले भी ये देख चुके हैं कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ से स्पीड टाइम ग्राफ में आना कोई मुश्किल बात नहीं है। जो पॉजिटिव रीजन है उसको वैसे ही रहने दो, जो नेगेटिव रीजन है उसको फ्लिप कर दो, तो गर्मा गर्म वेलोसिटी टाइम ग्राफ से स्पीड टाइम ग्राफ तैयार है। ऑलराइट जी, तो अब ज़रा देख लेते हैं अगली ख्वाहिश क्या है। अगली ख्वाहिश ये है कि जी sketch the displacement time graph, कि जी अब डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बना दो इसी मोशन का ऑब्जेक्ट का ना। तो अब देखिए इसके डिस्प्लेसमेंट टाइम में पहले आप इस चीज़ को समझ लें। कैलकुलेशन करते समय तो हमने डाउनवर्ड मोशन को एक अलग ट्रीट किया था, ड्यूरिंग कोलिजन मोशन या ड्यूरिंग कोलिजन के इंटरवल को अलग डील किया था, और फिर इस मोशन अंडर ग्रेविटी को अलग डील किया था। अच्छा, और उसमें हमारे रेफरेंसेस अलग थे, यानी डाउनवर्ड मोशन में ये हमारा इनिशियल पॉइंट था, अपवर्ड मोशन में ये हमारा इनिशियल पॉइंट था, लेकिन ग्राफ बनाते समय ऐसा नहीं होगा। ग्राफ का तो पर्पज़ ही यही है कि सारा डाटा एक जगह पर नज़र आ जाए। तो उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि उसके एनालिसिस में या उसकी डाटा रिप्रेजेंटेशन में there has to be one starting point. तो वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट होगा ये। अब ज़रा समझिए मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। लेट्स से <clears throat> मैं डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बनाता हूँ, ठीक है ना। तो ये है मेरा डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो, ठीक है, ये है मेरा स्टार्टिंग पॉइंट। अब मेरा ऑब्जेक्ट अपने स्टार्ट पॉइंट से कभी ऊपर किया ही नहीं, नीचे गया वापस आया, जब वापस आया तब भी वो स्टार्ट पॉइंट से नीचे ही रहा, फिर वापस गया तो अभी भी वो स्टार्ट पॉइंट से नीचे ही है, ठीक है ना। तो अब ज़रा देखिए मैं उसको लिखूंगा कैसे।
इस पॉइंट पर मैंने डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो अज्यूम किया, ठीक है ना। अब जब ऑब्जेक्ट ग्राउंड को हिट करेगा ना, मैं डिस्प्लेसमेंट अज्यूम करूंगा माइनस फिफ्टी। माइनस फिफ्टी क्यों करूंगा? क्योंकि ऑब्जेक्ट फिफ्टी मीटर्स बिलो है स्टार्ट पॉइंट से, ठीक है। अच्छा, फिर मेरा ऑब्जेक्ट मैक्सिमम हाइट पर आया। इस पॉइंट पर, ये जो पॉइंट है ना, भले ऑब्जेक्ट तीस मीटर ऊपर आया, ऑब्जेक्ट थर्टी मीटर से स्टार्ट पॉइंट से ऊपर आया, लेकिन ऑब्जेक्ट अभी भी स्टार्ट पॉइंट से बीस मीटर नीचे ही है। आप समझ रहे हो मेरी बात? भले वो कोलाइड करके तीस मीटर ऊपर आ गया, लेकिन मैं अपना जो ग्राफ बना रहा हूँ ना, उसमें ये मेरा स्टार्ट पॉइंट है। तो if this is my start point ना, तो मेरा ऑब्जेक्ट कभी भी अपने स्टार्ट पॉइंट से ऊपर गया ही नहीं, बल्कि उससे नीचे ही रहा। इवन जब वो वापस अपने मैक्सिमम हाइट पर आया था ना, तब भी this object was twenty metres below the start point. तो इस पॉइंट पर जो मैं डिस्प्लेसमेंट काउंट करूंगा, that is going to be minus twenty metres, और फिर ये वापस चला जाएगा तो डिस्प्लेसमेंट वापसी माइनस फिफ्टी मीटर्स हो जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं जो मैं ग्राफ बनाऊंगा डिस्प्लेसमेंट टाइम का, उसमें डिस्प्लेसमेंट को मैं पॉजिटिव एक्सिस पे रख ही रहा नहीं हूँ, क्योंकि इस पूरे ग्राफ में मेरा डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव है ही नहीं। तो मैंने मेजर हिस्सा जो छोड़ा है वो नेगेटिव हिस्से का ही छोड़ा है। तो इसको हम मार्क कर लेते हैं minus ten, minus twenty, minus thirty, minus forty, minus fifty. I think that's fair, क्योंकि हमारा जो मैक्सिमम नेगेटिव में डिस्प्लेसमेंट है वो माइनस फिफ्टी है, ठीक है। And uh, not to mention the graph starts from origin, so this is zero comma zero, this is one, two, three, four, five, six, seven, eight and then nine, ठीक है। अच्छा, आप ज़रा इसको मार्किंग करना शुरू कर देते हैं। T इक्वल ज़ीरो पे डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो था, तो हमने यहाँ पर t इक्वल ज़ीरो पर डिस्प्लेसमेंट को ज़ीरो मार्क किया है, ठीक है जी। T इक्वल थ्री पॉइंट टू पे हमारा डिस्प्लेसमेंट माइनस फिफ्टी था, तो t इक्वल थ्री पॉइंट टू पे हमारा डिस्प्लेसमेंट माइनस फिफ्टी आ गया। T इक्वल थ्री पॉइंट सिक्स पर भी हमारा डिस्प्लेसमेंट माइनस फिफ्टी ही है, तो t इक्वल थ्री पॉइंट सिक्स पर भी हमारा डिस्प्लेसमेंट माइनस फिफ्टी ही रहेगा, ठीक है। अच्छा, ड्यूरिंग द कोलिजन में डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ को यहाँ पे आई बी वेरी ऑनेस्ट मैं शो ही नहीं कर सकता हूँ। उसकी, उसके, इसके पीछे टेक्निकल रीज़न है। टेक्निकल रीज़न ये कि होता ये कि जब बॉल आके ज़मीन से स्ट्राइक करती है ना, तो वो काइंड ऑफ कंप्रेस होती है, और हम क्योंकि रिजिड बॉडी अज्यूम करके यूजली काइनेमेटिक्स और डायनामिक्स पढ़ते हैं, अनटिल अनलेस के, अ, हम डिफॉर्मेशन इन सॉलिड्स को डिस्कस कर रहे हों। तो अभी बचत ये आसानी है कि इस रीजन को ना हम ग्राफ के स्केच में शो ही नहीं करेंगे, प्लॉट हम सारे कर लेते हैं बहरहाल, ठीक है। अच्छा, फिर क्या हुआ भाई, T equal six point one seconds पे डिस्प्लेसमेंट माइनस ट्वेंटी हो गया, तो T equal, uh, six point one seconds पर हमारा डिस्प्लेसमेंट वापस माइनस ट्वेंटी हो गया, और फिर वापस एट पॉइंट सिक्स सेकेंड्स पर हमारा डिस्प्लेसमेंट वापस माइनस फिफ्टी हो गया, because the object is again back to the ground, ठीक है जी। तो ये है सूरत हाल। अब क्या करना है, अब हमने इन सारे पॉइंट्स को मिला देना है। तो ये सारे वही डिक्रीजिंग ग्रेडियंट्स हैं, सब में ही हमारे को वेलोसिटी जो है ना, आप अगर थोड़ा सा समझ लें तो ये देखें, ये वो मोशन है जब आप डाउनवर्ड मोशन परफॉर्म कर रहे हो, यानी यहाँ से यहाँ तक, तो आपकी वेलोसिटी जो है ना मोर नेगेटिव होती जा रही है। यहाँ तक कि अगर आप इस पॉइंट पे ग्रेडियंट निकालोगे तो आपका ग्रेडियंट आएगा minus thirty one point three, ठीक है। फिर ऊपर जाते हुए वेलोसिटी मोर नेगेटिव से लेस, क्या कहते हैं, आ, से लेस नेगेटिव, सॉरी वेलोसिटी आपकी डिक्रीज हो रही है ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री से, ग्रेडियंट कम होता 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 कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, यानी इस पॉइंट पे आपका ग्रेडियंट ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी वेलोसिटी डिक्रीज ही कर रही है, फिर वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है, मतलब कि मोर नेगेटिव होती जा रही है। तो ये है वो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ जो यहाँ पे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इस रीजन को, ये जो कोलिजन टाइम वाला रीजन है, इस पर मैंने कोई स्केच नहीं बनाया क्योंकि इस पर स्केच बनाना बनता नहीं है, इवन इसको कनेक्ट करने की भी जवाज़ नहीं बनती। उसकी वजह ये है कि यार अगर हम इसको कनेक्ट कर देंगे तो हम वेलोसिटी ज़ीरो अज्यूम करना पड़ेगा, अजीब अजीब कॉम्प्लिकेशंस आएंगी उसमें। तो बेहतर ये है कि ये वाले रीजन को खाली छोड़ दिया जाए। आगे बढ़ते हैं जी। अब इनकी ख्वाहिश है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ बना दिया जाए। अब देखिए डिस्टेंस टाइम ग्राफ सिंपल है, इसमें कोई बड़ी साइंस है नहीं। डिस्प्लेस डिस्टेंस टाइम ग्राफ में हमें ये पता होना चाहिए कि भाई डिस्टेंस स्केलर है, कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। सेकेंडली डिस्टेंस कभी भी कम नहीं हो सकता। समझ रहे हैं आप मेरी बात कि ऑब्जेक्ट ऊपर जाए नीचे जाए डिस्टेंस आपका बढ़ता रहेगा, डिस्टेंस आपका बढ़ता रहेगा। तो मैं मैंने डिस्टेंस की मैक्सिमम वैल्यू 120 ली है। 120 क्यों लिया है, देखें ऑब्जेक्ट 50 मीटर नीचे आया, डिस्टेंस हो गया 50। फिर ऑब्जेक्ट 30 मीटर ऊपर गया ना तो डिस्टेंस हो गया 50 प्लस 30 यानी कि 80। फिर ऑब्जेक्ट 10 मीटर आ, क्या कहते हैं 30 मीटर और नीचे आया ना तो डिस्टेंस हो गया 110, ठीक है ना। तो अब जो मेरा मैक्सिमम जाएगा ना 110 तक जाएगा। तो मैं यहाँ पर अगर आपको ग्राफ ग्रिड पर दिखाना चाहूँ तो तो आप देख सकते हो कि हमने मैक्सिमम 120 तक रखा बट ग्राफ हमारा 110 तक ही जाएगा। तो अब सबसे पहले टी इक्वल ज़ीरो पे हमारा डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है, तो ये हमारा डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो आ गया। फिर 3.2 सेकेंड्स पर हमारा डिस्प्लेसमेंट 50 है, ठीक है ना। यहाँ पर सॉरी डिस्टेंस हमारा 50 हो जाएगा क्योंकि ऑब्जेक्ट 50 मीटर्स नीचे आ चुका है। तो डिस्प्लेसमेंट तो नेगेटिव था बट डिस्टेंस तो पॉजिटिव, ये सारे ऐड होते जाएंगे। तो इस पॉइंट पे 50 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल हो गया। फिर उसके बाद अगर मैं फर्दर जाऊं तो इसको मुझे इग्नोर करना पड़ेगा, 3.2 से लेके 3.6 का ड्यूरेशन। अच्छा, फिर हम आगे बढ़ते हैं जी, 6.1 सेकेंड्स पर ऑब्जेक्ट फर्दर 30 मीटर्स ऊपर चला गया, तो हमारा डिस्टेंस हो गया 80 मीटर्स। तो ये हमारे पास 80 मीटर्स हम मार्क कर लेते हैं 6.1 सेकेंड्स पर। और फिर हम फाइनली आपका अल्लाह भला करे 110 मीटर हो जाएगा 8.6 सेकेंड्स पर। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, 50 नीचे आए, तीस ऊपर गए, फिर तीस नीचे आएगा, टोटल एक सौ दस मीटर हो गया। तो ये हमारा ग्राफ है जिसको हम कुछ इस तरह से स्केच करेंगे कि नीचे आते समय क्योंकि स्पीड बढ़ रही थी तो हम ग्रेडियंट बढ़ता हुआ दिखाएंगे। डिस्टेंस टाइम ग्राफ का ग्रेडियंट स्पीड बताता है, वेलोसिटी नहीं बताता। तो नीचे आते हुए हम यहाँ पे ग्रेडियंट बढ़ता हुआ दिखाएंगे, फिर ऊपर जाते हुए ग्रेडियंट कम हो रहा होगा क्योंकि अपवर्ड मोशन में स्पीड कम होती है, फिर नीचे आते हुए ग्रेडियंट बढ़ रहा होगा क्योंकि डाउनवर्ड मोशन में दोबारा से स्पीड बढ़ जाती है। तो ये हो जाएगा आपका डिस्टेंस टाइम ग्राफ। चले जी, जब इतनी ख्वाहिशात पूरी की हैं तो आखिरी एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ की भी एग्जामिनर की ये ख्वाहिश भी पूरी कर ही देते हैं। तो अगर मुझे एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ बनाना है इसी मोशन का, तो again let's introduce the graph grid. ये हमारे पास है acceleration in metres per second square और ये हमारे पास है टाइम इन सेकेंड्स। अच्छा, हमारी acceleration throughout minus nine point eight one, throughout minus nine point eight one, throughout minus nine point eight one, except for this कि वो जो 0.4 सेकेंड्स का कोलिजन था ना, उस वक्त एक्सेलरेशन 139 पॉजिटिव में थी, वरना माइनस नाइन पॉइंट एट वन थी। ठीक है, तो अगर मैं इस तरह से कर लूँ कि 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130, 140 तक ले जाऊँ तो ये तकरीबन सेंटर में कहीं 139 आ जाएगा। तो ये इधर कर लें हम, नीचे माइनस नाइन पॉइंट एट वन हम ले जाएं एक्सेलरेशन को, ज़्यादातर पॉजिटिव एक्सेस पर ही आ रहा होगा, और टाइम हमारा आ जाएगा यही नाइन सेकेंड्स का। ठीक है जी, तो अब आइए ज़रा इसको करते हैं कुछ स्केचिंग। ठीक है, अगर मैं इसकी स्केचिंग करूँ ना तो ज़रा देखना इसकी स्केचिंग कैसे होगी। <clears throat> सबसे पहले जब डाउनवर्ड मोशन चल रही थी, फ्री फॉल मोशन चल रही थी, एक्सेलरेशन नेगेटिव है, ये देखें आप, एक्सेलरेशन नेगेटिव है। फिर क्या हुआ, फिर during the collision acceleration positive हुई और वो कितनी हो गई, 139 हो गई। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि ये हमने 139 कर दिया। ये बहुत छोटे इंटरवल के लिए मैंने कहा था एक्सेलरेशन टाइम में ये क्लियरली रिफ्लेक्ट करेगा हमारे ग्राफ पे। पहले पूरा क्या होता था, पूरा माइनस नाइन पॉइंट एट वन जाता था, लेकिन अब क्या है, अब पूरा नाइन पॉइंट एट वन है except for this. During collision हमने एक्सेलरेशन क्या लिया है, माइनस वन थर्टी नाइन। अच्छा, ये है एवरेज एक्सेलरेशन। ये ग्राफ उस वक्त एप्लीकेबल है जब हम अज्यूम करें कि acceleration during collision is considered to be constant, वरना इन प्रैक्टिकल कांस्टेंट नहीं होता। जो असल इसका ग्राफ बनता है ना, वो इस तरह से बनता है। अगर आप इसका एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ बनाएंगे ना तो this graph is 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 more acceptable कि इस तरह से एक शार्प पीक दिखाओ आप, यानी ये minus nine point eight minus nine point eight पर ड्यूरिंग कोलिजन ठक करके एक बड़ी एक्सेलरेशन आई और फिर वापस औकात पे minus nine point eight one minus nine point eight one minus nine point eight one. ठीक है जी, तो ये एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ, ये दोनों ही स्केचेस एप्लीकेबल हैं, तो ऑल्सो एक्सेप्टेबल। तो प्यारे बच्चों, मन के सच्चों, ये हमारा हो गया आखिरी acceleration time graph and this completes our discussion for the graphs of different variations, uh, velocity, speed, displacement, distance and then finally acceleration. तो आई होप कि आपने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा। थोड़ा सा लंबा हो गया ये लेक्चर, लेकिन यार देखो जितनी पॉसिबिलिटीज है ना वो आप क्लास में करके जाओ, ऑलरेडी डिस्कस करके जाओ। आपको पास्ट पेपर्स आसान लगेंगे बजाय इसके कि आप टॉपिक्स स्किप करो, जल्दी जल्दी पढ़ के निकल जाओ और फिर पास्ट पेपर्स में जगह जगह फंसते रहो। अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करो और अपने अंदर पास्ट पेपर्स करने की एबिलिटी डेवलप करो। I hope you all have enjoyed this lecture. Comment section में ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।